इस लेक्चर में हम cellular telephone system के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इसके पहले हम थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री जान लेते हैं। तो अगर हम बात करें बहुत ही पहले की, तो अगर 1946 के आसपास अगर हम बात करें तो वहाँ पर हम देखते हैं कि जो हमारे मिलिट्री सिस्टम्स थे, मिलिट्री सर्विसेज में हम कुछ मोबाइल रेडियो टेलीफोन्स का यूज़ करते थे। तो वहाँ पर जो मोबाइल रेडियो टेलीफोन्स थे उनके लिए हम बहुत बड़े बड़े ट्रांसमीटर्स को बहुत बड़े बड़े बिल्डिंग्स में क्या करते थे, फिक्स कर देते थे। तो वो जो ट्रांसमीटर्स होते थे वो लो पावर के होते थे। तो यहाँ पर जो हमारे पास मोबाइल रेडियो टेलीफोन्स होते थे उनमें क्या होता था, एक पुश बटन होता था और ये कैसा होता था, ये एक तरीके से वन वे कम्युनिकेशन ही था। तो यहाँ पर क्या होता था कि एक टाइम पे, मतलब कि था तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि हम इसमें ट्रांसमिशन और रिसेप्शन कर पा रहे थे, लेकिन साइमल्टेनियसली नहीं कर पा रहे थे। एक बार में हम या तो ट्रांसमिट कर सकते हैं या तो हम क्या कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक पुश बटन होता था, अगर हमें ट्रांसमिट करना होता था तो यूज़र क्या करता था, पहले इस पुश बटन को पुश करता था। तो अगर ट्रांसमिट करने के लिए पुश कर रहा है तो यहाँ पर जो ट्रांसमीटर का जो बटन होता था वो क्या होता था, एनेबल हो जाता था और रिसीवर साइड क्या होता था, वो डिसेबल हो जाता था। मतलब कि अब यूज़र क्या कर सकता है, बोल सकता है लेकिन सुन नहीं सकता है। तो अब यहाँ से यूज़र क्या करेगा, जो उसको बोलना है वो उसको सेंड कर देगा। Then अगर उसको रिसीवर साइड से, मतलब कि अदर एंड पर जो अदर पर्सन है वो अगर कुछ और बोल करके बता रहा है तो क्या करना होगा, फिर से ये क्या करेगा कि एक ये जो पुश बटन लगी हुई है उसको फिर से पुश करेगा और then जा करके जैसे ही इस पुश बटन को पुश करेगा तो जो ट्रांसमीटर सर्किटरी होगा वो क्या हो जाएगा, डिसेबल हो जाएगा और रिसीवर सर्किटरी उस टाइम पे एनेबल हो जाएगा। मतलब कि अब जो यहाँ पर यूज़र है वो क्या कर पाएगा, अब जो भी रिसीवर साइड ने जो बोला होगा, जो उसने भेजा होगा वो उसको क्या कर पाएगा, सुन पाएगा, लेकिन अब यहाँ से बोल नहीं पाएगा। इसका मतलब क्या है कि जो कम्युनिकेशन है यहाँ पर साइमल्टेनियसली आप दोनों काम नहीं कर सकते, मतलब कि ट्रांसमिट और रिसीव नहीं कर सकते। एक बार में आप या तो ट्रांसमिट कर सकते हो या फिर एक बार में आप रिसीव कर सकते हो, मतलब कि एक बार में आप बोल सकते हो या फिर एक बार में आप सुन सकते हो, एक ही काम हो पाएगा। क्योंकि यहाँ पर हम क्या कर रहे थे, केवल एक ही चैनल यूज़ कर रहे थे फ्रिक्वेंसीज को सेंड करने के लिए। तो ये सिस्टम क्या हो गया, एक तरीके से फेल हो गया कि हम इतना कन्वीनियंट नहीं था ये। तो अब अगर हम बात करें कि हमारे थोड़े से इन सिस्टम्स में इम्प्रूवमेंट किया गया, तो हमने एक improved mobile telephone service generate की। वहाँ पर जो हमारे पास ट्रांसमीटर जो होते थे वो भी बहुत ही बड़े बड़े होते थे और उनको बहुत ही बड़े बड़े बिल्डिंग्स या फिर जितने भी माउंटेन्स हो गए आपके, वहाँ पर फिक्स कर दिया जाता था। और ये कैसे होते थे, ये थोड़े हाई पावर के थे। जैसे यहाँ पर पुश बटन्स की हेल्प से हम क्या कर रहे थे, ट्रांसमिशन और रिसेप्शन कर रहे थे। तो यहाँ पर जब हमने improved mobile telephone service start की तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था कि हमें किसी टाइप के पुश बटन की ज़रूरत हो, क्योंकि यहाँ पर हम दो फ्रिक्वेंसीज यूज़ कर रहे थे। एक क्या करेगा, आपको ट्रांसमिट करेगा और एक क्या करेगा, रिसीव करेगा। तो यहाँ पर हम दो फ्रिक्वेंसीज यूज़ कर रहे थे, एक ट्रांसमिशन के लिए और एक रिसेप्शन के लिए।
तो एक तरीके यहाँ पर हम एक बार में ही साइमल्टेनियसली क्या कर पाएंगे, ट्रांसमिट कर पाएंगे और रिसीव भी कर पाएंगे। तो यहाँ पर हमने क्या, ये जो एंटीनाज थे या फिर ट्रांसमीटर्स थे उनको क्या किया गया, फिक्स कर दिया गया। और अब हम यहाँ पर दो फ्रिक्वेंसीज यूज़ कर रहे हैं, मतलब कि बहुत सारे चैनल्स यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हम एक बार में ट्रांसमिशन और रिसेप्शन कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर इंटरफेरेंस ना हो, ये जो हम ट्रांसमीटर यहाँ पर फिक्स कर रहे थे तो सिग्नल्स के बीच में इंटरफेरेंस ना हो, इसलिए अगर हमें कोई दूसरा ट्रांसमीटर अगर हमें फिक्स करना होगा तो हम बहुत ही दूर दूर फिक्स करेंगे। मतलब कि अगर एक ट्रांसमीटर ये है और एक ट्रांसमीटर ये है तो इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा होगा। हम डिस्टेंस ज़्यादा क्यों रखेंगे, क्योंकि अगर हम इनको पास पास रख देंगे तो जो हमारा सिग्नल है उसमें इंटरफेरेंस हो जाएगा। तो सिग्नल में इंटरफेरेंस ना हो, डिस्टॉर्शन कम रहे, इसलिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारे ट्रांसमीटर्स हैं उनको हम क्या करेंगे, एक डिस्टेंस पर फिक्स करेंगे। मतलब अगर आपके पास यूज़र्स बढ़ रहे हैं तो नंबर ऑफ़ यूज़र्स को कवर करने के लिए जब हम ट्रांसमीटर एंटीना को फिक्स करेंगे तो हम उनको थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस पर, मतलब बहुत दूरी पर डिस्टेंस पर क्या करेंगे, फिक्स करेंगे। तो एक तरीके से ये भी इसका डीमेरिट था, तो ये भी ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ, एक तरीके से ये भी फ्लॉप हो गया। तो अब हमने क्या किया, अब और इम्प्रूवमेंट हुआ। जब और इम्प्रूवमेंट हुआ तो नेक्स्ट सिस्टम जनरेट किया गया जिसको हमने कहा एडवांस मोबाइल फ़ोन सिस्टम्स। यहाँ पर क्या हुआ कि ये जो प्रॉब्लम्स थी इनको ओवरकम करने की कोशिश की गई। तो अब हम क्या करेंगे, जो एरियाज़ हम कवर कर रहे थे अब हम इन एरियाज़ को कवर करेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया, जो भी हमारा मतलब एक तरीके से जो अर्थ है उसको कवर करने के लिए हमने उनको कुछ छोटे छोटे सेल्स में डिवाइड कर लिया। तो अब उन सेल्स में डिवाइड करने के लिए ये हुआ कि किस टाइप के, किस शेप के सेल्स होंगे जो कि पूरी अर्थ को कवर कर सकें बिना कोई एरिया छोड़े। तो अगर हमें कोई एरिया नहीं छोड़ना है, हम चाहते हैं कि हमारी पूरी की पूरी अर्थ कवर हो जाए, कोई भी एरिया ना छूटे, तो हमें अब देखना था कि जो सेल हम डिवाइड कर रहे हैं वो सेल किस शेप का होगा। तो अब अगर हम यहाँ पर देखें कि सेल का शेप देखें, अगर ये सर्कल है, अगर हम यहाँ से एक सर्कल यूज़ करें तो यहाँ पर देखिए कि जब हम सर्कल अगर शेप लेंगे सेल्स का तो देखिए आपका कुछ कुछ पोर्शन क्या हो जाएगा, छूट जाएगा। जैसे ये पोर्शन आपका छूट गया है, ये पोर्शन छूट गया है, ये पोर्शन छूट गए हैं, तो बीच बीच में आपके कुछ कुछ पोर्शन छूट जाएंगे तो आपका पूरा अर्थ कवर नहीं हो पाएगा। इसी तरीके से अगर हम ट्रायंगल यूज़ करें या फिर रेक्टेंगल यूज़ करें तो भी हमारा क्या होगा, अर्थ पूरी तरीके से कवर नहीं हो पाएगा, कुछ कुछ पोर्शन हमारे क्या हो जाएंगे, छूट जाएंगे। मतलब कि कुछ कुछ यूज़र्स जो होंगे आपके, कुछ क्या मतलब बहुत सारे यूज़र्स क्या हो जाएंगे, वो इन सारे जो भी आपका ये मोबाइल फ़ोन टेलीफोन सर्विसेज है उनका यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर वो उनका यूज़ कर पाएँ इसके लिए हमने क्या किया, ये जो हम सेल का साइज़ शेप ले रहे थे वो अब हम सर्कल या फिर ट्रायंगुलर या फिर रेक्टेंगुलर ना लेकर के हम कैसा लेंगे, हेक्सागन टाइप का लेंगे, जिससे कि हमारे जो सेल्स हैं वो ईजिली पूरे अर्थ को कवर कर सकें, कोई भी एरिया आपका छूटे ना। तो यहाँ पर अगर आप एक सर्कल लेंगे तो जब आप एक सर्कल लेंगे तो देखिए यहाँ पर जो आपका पूरा एरिया है वो कवर हो जाएगा, कोई भी पोर्शन आपका छूटेगा नहीं अब। तो इसलिए हमने यहाँ पर हेक्सागन यूज़ किया कि हमारा कोई भी पोर्शन ना छूटे, सारा का सारा अर्थ अब कवर हो जाएगा अगर हम इस शेप को यूज़ करेंगे। तो इस शेप का यूज़ करके पूरे के पूरे जो अर्थ है उसको कवर किया गया। तो जो हमने सेल डिवाइड किए थे, जो अर्थ के जो कुछ एरियाज थे, जैसे अगर मान लीजिए सपोज़ कोई सिटी है आपका, तो हमने क्या किया कम्युनिकेशन के लिए सिटीज़ को किस में कन्वर्ट किया, सिटीज़ को हमने छोटे छोटे सेल्स में कन्वर्ट किया है। तो जब छोटे छोटे सेल्स में डिवाइड कर लेंगे, मतलब जो भी आपके बहुत बड़े बड़े एरियाज़ हैं उनको छोटे छोटे एरियाज़ में कन्वर्ट करेंगे। बड़े बड़े एरियाज़ का मतलब क्या है कि अगर आप एक सिटी का एग्जांपल लें तो उन सिटीज़ को हम क्या करेंगे, छोटे छोटे एरियाज़ में कन्वर्ट कर लेंगे और उन एरियाज़ को हम क्या कहेंगे, सेल्स कहेंगे। तो सेल्स का शेप हमने देखा कि हम कैसा लेंगे, ट्रायंगल या फिर सर्कुलर या फिर हम रेक्टेंगुलर ना लेकर के हेक्सागन का लेंगे। तो जो cellular structure होगा वो कैसा होगा, हेक्सागन शेप का होगा। इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, cellular telephone system कहते हैं, क्योंकि इसका जो शेप होता है, सेल का जो शेप है वो कैसा है, हेक्सागन टाइप का है, इसलिए हम इन्हें cellular structure कहते हैं। तो ये एक सेल है जिसका जो शेप है वो कैसा है, हेक्सागोनल है। इनका जो साइज़ होता है सेल्स का वो क्या होता है, फिक्स नहीं होता है। और अगर एक तरीके से देखा जाए तो प्रैक्टिकली जो सेल्स होते हैं वो हेक्सागोनल्स भी नहीं होते हैं, लेकिन जो शेप हम कहते हैं कि शेप कैसा होता है वो हेक्सागोनल होता है। और जिनका साइज़ होता है वो फिक्स इसलिए नहीं होता है क्योंकि एरियाज़ क्या है, हमारे एरियाज़ बढ़ते और घटते रहते हैं। तो जैसे जैसे आपके एरियाज़ अगर नंबर ऑफ़ यूज़र्स बढ़ने लगेंगे तो जो सेल का साइज़ है वो हम क्या करेंगे, उस एक सेल को हम डिफरेंट टाइप्स के सेल्स में फिर दोबारा से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। तो इसलिए जो सेल्स, इसीलिए हम कहते हैं कि जो सेल्स का जो साइज़ है वो कैसा रहता है, वो फिक्स नहीं रहता है। हम ये नहीं कह सकते कि अगर ये अभी इतना साइज़ है तो इतना ही साइज़ रहेगा, नहीं। अगर इस सेल में यूज़र्स अगर आपके बढ़ जाएंगे तो यूज़र्स बढ़ने से इस सेल्स को हम क्या करेंगे, फर्दर डिवाइड कर देंगे कुछ सेल्स में, तो जो साइज़ होगा क्या हो जाएगा, अपने आप रिड्यूस हो जाएगा। या फिर अगर यूज़र्स कम है तो सेल का साइज़ क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसलिए सेल का जो साइज़ होता है वो फिक्स नहीं होता है। तो ये आपका क्या है, एक सेल है। इसी तरीके से हम पूरे के पूरे एरियाज़ को क्या करेंगे, कवर करेंगे। छोटे छोटे सेल्स में एक सिटी है, उन सिटी को हमने डिवाइड किया एक छोटे छोटे सेल्स में, तो अब उन छोटे छोटे सेल्स को हम क्या करेंगे, हेक्सागन शेप ले लेंगे और फिर उस एरिया को पूरा, उस पूरे एरियाज़ को कवर करना स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पर क्या होता है, कि ये जो सेल्स होते हैं, जब इन सेल्स की हम ग्रुपिंग करते हैं तो जब हम सेल्स की ग्रुपिंग करते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, cluster कहते हैं। तो एक तरीके से ये जो आप ग्रुपिंग देख रहे हैं सेल्स का, इसको हम cluster कहेंगे। मोस्टली क्या होता है कि जो cluster होता है उसमें 7 सेल्स होते हैं, मतलब 7 सेल्स होते हैं। सो ये है हमारा cluster जिसमें 7 सेल्स हैं आपके, ये ग्रुप्ड हैं, इसलिए इनको क्या कहा गया है, cluster कहा गया है। तो यहाँ पर क्या होता है कि हर सेल के पास अपने अपने एक बेस स्टेशंस होते हैं और सभी सेल्स के जो बेस स्टेशंस होते हैं उनको एक मास्टर यूनिट से कनेक्ट कर दिया जाता है। जो जितने भी बेस स्टेशंस पे यूज़र्स होंगे उन सभी की फ्रिक्वेंसीज़ का और जितना भी उनका डेटा है उनको कंट्रोल करेगा जो भी आपका एक मास्टर यूनिट है। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो सेल्स हैं, इन सभी सेल्स की frequency allocation की अगर हम बात करें तो सभी सेल्स की जो frequency एलोकेशंस होती हैं वो कैसी होती हैं, वो ऐसी रखी जाती हैं कि सिग्नल में इंटरफेरेंस ना हो। क्योंकि जो पहले हमारे पास सिस्टम्स थे उनमें क्या था कि इंटरफेरेंस की प्रॉब्लम आ रही थी, इसीलिए उनको हमने क्या किया, उनको हटाया, उनको रिमूव किया। अब हम इस पर स्विच करके आए हैं तो हम क्यों करके आए हैं, क्योंकि यहाँ पर जो इंटरफेरेंस की प्रॉब्लम आ रही थी वो हटाई हमने। वो कैसे हटाई, ये जो सेल्स हमने यहाँ पर यूज़ किए गए हैं तो यहाँ पर जो नेबरिंग सेल्स हैं उनकी फ्रिक्वेंसीज़ को कभी भी सिमिलर नहीं रखा जाएगा, मतलब कि उनको कभी भी सेम फ्रिक्वेंसीज़ पर नहीं रखा जाएगा। तो जब सेम फ्रिक्वेंसीज़ पर वो नहीं होंगे तो इंटरफेरेंस की प्रॉब्लम हमारी हट जाएगी। तो यहाँ पर अगर आप देखो कि अगर जो सेकंड नंबर का सेल है और थर्ड नंबर का जो सेल है, इन दोनों की जो फ्रिक्वेंसीज़ होगी वो हमारी क्या होगी, डिफरेंट डिफरेंट फ्रिक्वेंसीज़ होगी। अगर सेकंड नंबर का जो सेल है और अगर फोर्थ सेल की बात करें तो इन दोनों सेल्स की फ्रिक्वेंसी सेम हो सकती है, बट कभी भी जो एडजेसेंट सेल्स होंगी उनकी फ्रिक्वेंसी सेम नहीं हो सकती है। जैसे कि 7 और 2 की फ्रिक्वेंसी सेम नहीं होगी। उसी तरीके से अगर 6 और 5 की बात करें तो इनकी फ्रिक्वेंसी सेम नहीं होगी। अगर इन दोनों सेल्स की बात करें तो इनकी फ्रिक्वेंसी सेम नहीं होगी। तो कहने का मतलब क्या है कि दो एडजेसेंट सेल्स जो होंगी उनकी फ्रिक्वेंसीज कभी भी सिमिलर नहीं होगी। उनके मतलब कि एक तरीके से बोल सकते हैं कि अगर हम अल्टरनेट बात करें तो हम फ्रिक्वेंसीज़ को डिफरेंट रख सकते हैं, बट एडजेसेंट सेल की फ्रिक्वेंसीज़ को सेम ना रखें वरना इंटरफेरेंस की प्रॉब्लम आएगी। तो अगर हम देखें तो 3 और 5 की फ्रिक्वेंसीज़ को हम सेम रख सकते हैं, then 5 and 7 की फ्रिक्वेंसीज़ को सेम रख सकते हैं। उसी तरीके से 6 और 2 की फ्रिक्वेंसीज़ को सेम कर सकते हैं, 4 और 2 की फ्रिक्वेंसीज़ को सेम कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से क्या होगा कि जो इंटरफेरेंस की प्रॉब्लम आ रही थी वो हमारी क्या हो जाएगी, रिमूव हो जाएगी। तो यहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं frequency allocation के लिए, नैरो बैंड FM का यूज़ करते हैं, जहाँ पर जो फ्रिक्वेंसी में हम डिफरेंस रखते हैं, जो भी एडजेसेंट फ्रिक्वेंसीज है हमारी, जो कैरियर फ्रिक्वेंसी हम रखेंगे उनमें हम 25 किलोहर्ट्ज़ का डिफरेंस रखते हैं। तो यहाँ पर अब देखिए कि हमने बताया अभी कि हर सेल्स के पास खुद के बेस स्टेशंस होते हैं। अगर कोई भी यूज़र कम्युनिकेट करना चाहता है तो यहाँ पर क्या होगा, जैसे ही यूज़र अपने सेलफोन से क्या करेगा, नंबर डायल करेगा कम्युनिकेशन के लिए, तो जो सेलफोन है, जो उसका सेलफोन का जो डिवाइस है, तो यहाँ पर देखिए कि जो सेलफोन का जो डिवाइस होगा, जैसे ही यूज़र नंबर डायल करेगा तो नंबर डायल करते ही ये डिवाइस क्या करेगा, एक सिग्नल ट्रांसमिट करेगा बेस स्टेशन को। ये हमारा क्या है, बेस स्टेशन है। तो बेस स्टेशन को, क्योंकि सेल के पास, हर सेल के पास खुद का बेस स्टेशन है, तो यहाँ पर अगर यूज़र है, सेकंड सेल में अगर कोई यूज़र है, जैसे ही उस सेकंड सेल के यूज़र ने अपने मोबाइल से एक नंबर डायल किया, तब एक कॉल की, तो जैसे ही कॉल की तो इस डिवाइस ने एक सिग्नल ट्रांसमिट किया बेस स्टेशन को। अब बेस स्टेशन क्या करेगा, इस नंबर के लिए जो उसने नंबर डायल किया था उस नंबर के लिए एक फ्रिक्वेंसी जनरेट करेगा। Then उस फ्रिक्वेंसी को वो क्या करेगा, सेंड कर देगा। उस फ्रिक्वेंसी को वो सेंड करेगा और जो जिस यूज़र को कॉल की गई थी उस यूज़र से कॉल कनेक्ट कराएगा और इन दोनों के बीच में क्या हो जाएगा, कम्युनिकेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो जो यहाँ पे यूज़र है उसके बीच में और इनके बीच में कम्युनिकेशन स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही ये कम्युनिकेशन ख़त्म होगा तो ये जो फ्रिक्वेंसी यहाँ पर बेस स्टेशन ने जनरेट की थी इनके लिए, इनके कम्युनिकेशन के लिए, इस फ्रिक्वेंसी को जैसे ही कॉल एंड होगी इस फ्रिक्वेंसी को क्या कर दिया जाएगा, डेड कर दिया जाएगा। और जैसे ही ये कम्युनिकेशन ख़त्म हुआ, इस कम्युनिकेशन के ख़त्म होने के बाद ये जो फ्रिक्वेंसी है उसको ख़त्म कर दी जाएगी, मतलब कि डेड एलोकेट कर दी जाएगी। और अगर कोई और यूज़र है, कोई और यूज़र कम्युनिकेट करना चाहता है तो उसको वो फ्रिक्वेंसी क्या कर दी जाएगी, फिर से अलॉट कर दी जाएगी। तो इस तरीके से कम्युनिकेशन होता है सेल्स के बीच में अगर कोई भी यूज़र कम्युनिकेशन करना चाहता है। और यहाँ पर ये क्या है कि ऐसा नहीं है कि जो भी कम्युनिकेशन हो रहा है वो फिक्स्ड हो रहा है, मोबाइल हम यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि जो यूज़र है वो मूव भी कर रहा है, अपने सेल में वो मूव कर सकता है। तो अगर कोई ऐसा केस आता है कि यूज़र क्या कर जाए, अपने सेल से मूव करके किसी और के सेल में चला जाए, तो वहाँ पर कैसा होगा फ्रिक्वेंसी का एलोकेशन। अब हम देखते हैं कि अगर हमारा सब्सक्राइबर जो है वो एक सेल से मूव करके दूसरे सेल में चला जाए तो फ्रिक्वेंसी का एलोकेशन कैसे होगा। तो अगर कोई सब्सक्राइबर अपने सेल को लेफ्ट करके किसी और सेल में एंटर कर जाता है तो यहाँ पर देखिए कि अगर हम सपोज़ करते हैं कि एक यूज़र था यहाँ पर, ये जो यूज़र है वो पहले यहाँ पर था, अब वो यहाँ से मूव करके यहाँ चला गया है। तो ये जो यूज़र है इस सेल को छोड़ करके यहाँ चला आया है। तो यहाँ पर अब कम्युनिकेशन कैसे होगा, तो एक मास्टर यूनिट होती है। तो ये जो मास्टर यूनिट होती है, जैसे ही ये जो यूज़र है वो या फिर यूज़र या फिर सब्सक्राइबर है, जैसे ही वो इस सेल से स्विच करके इस सेल में आएगा तो इस यूज़र का जो सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो है, तो इस सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो जो होगा इस सेल के लिए क्या हो जाएगा, वो डिक्रीज़ करना स्टार्ट कर देगा। तो जैसे ही सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो इस यूज़र का, जो ये यूज़र पहले यहाँ था, अब वो क्या करेगा, जैसे ही वो धीरे धीरे मूव करना स्टार्ट करेगा, मतलब कि जो यहाँ पर बेस स्टेशन है, इस बेस स्टेशन को यहाँ पर सिग्नल मिलना कम हो जाएगा, इस यूज़र के लिए उसको सिग्नल मिलना कम हो जाएगा, मतलब जो सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो है वो कम होना स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे ही इस बेस स्टेशन को पता चलेगा कि ये यूज़र यहाँ से मूव करके यहाँ चला गया है, मतलब कि इस यूज़र के लिए इस बेस स्टेशन को कोई सिग्नल रिसीव नहीं होगा, क्योंकि सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो धीरे धीरे क्या कर जाएगा, डिक्रीज़ करना स्टार्ट करेगा और एक टाइम पे इतना लो हो जाएगा कि इसकी लोकेशन इस बेस स्टेशन को पता नहीं चलेगी, क्योंकि ये जो यूज़र है या फिर जो सब्सक्राइबर है वो यहाँ से मूव करके यहाँ चला गया है, दूसरे सेल को चला गया है। तो अब इस बेस स्टेशन के लिए इसकी लोकेशन के बारे में पता करना मुश्किल हो गया है। तो ये जो बेस स्टेशन है वो ये क्या करेगा, ये तुरंत मास्टर यूनिट को एक सिग्नल भेजेगा कि इस फ्रिक्वेंसी का जो यूज़र है वो यहाँ से चला गया है, उसका सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो क्या हो गया है, लो हो गया है, बहुत ही लो हो गया है। तो ये बेस स्टेशन यहाँ, ये जो आपका मास्टर यूनिट है, यहाँ पर जो माइक्रो प्रोसेसर लगा होगा उसको ये सिग्नल भेज देगा। अब जो काम है पूरा का पूरा, अब यहाँ का जो बेस स्टेशन था उसका काम ख़त्म हो गया है। अब जो काम स्टार्ट होता है वो किसका स्टार्ट होगा, इस मास्टर यूनिट का स्टार्ट होगा। तो ये जो मास्टर यूनिट लगी हुई है जिसके पास सभी सेल्स का क्या है, डेटा है, ये जो भी आपके बेस स्टेशन है सारे के सारे बेस स्टेशन, अगर कोई एक पर्टिकुलर सिटी है, उस सिटी में बहुत सारे, क्योंकि उस सिटी को कवर करने के लिए हमने बहुत सारे सेल्स क्या किए हैं, डिवाइड किए हुए हैं, तो उन सभी सेल्स के जो बेस स्टेशंस होंगे उन सभी बेस स्टेशंस को हमने मास्टर यूनिट से पहले से ही लिंक करके रखा होता है कि जितने भी सेल्स हमारे हैं उस सिटी में या फिर जितना भी एरिया है वो कवर रहे। तो ये क्या है, मास्टर यूनिट क्या करता है, कंट्रोल बनाए रखता है हर सेल्स में। तो अब मास्टर यूनिट को पता चल गया है कि इस सेल में तो ये जो यूज़र है, सपोज हम करते हैं कि इस सेल को 1 देते हैं, मतलब ये सेल 1 है और इस सेल को हम कहते हैं कि ये सेल 2 है। तो अब मास्टर यूनिट को ये पता हो गया क्योंकि बेस स्टेशन ने एक सिग्नल भेज दिया है इसको और बता दिया है कि जो यूज़र है, यूज़र यहाँ से निकल गया है, मतलब उसका जो सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो है वो 0 हो गया है, यूज़र यहाँ से निकल गया है, वो कहीं किसी और सेल में शायद चला गया है, तो अब आप देख लीजिए। तो अब मास्टर यूनिट क्या करेगा, अब मास्टर यूनिट देखेगा कि इस यूज़र के लिए जो फ्रिक्वेंसी थी, इसके लिए इसके डिवाइस की जो फ्रिक्वेंसी थी उस फ्रिक्वेंसी के लिए सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो किस सेल में अब हाई हो रहा है। तो अब वो चेक करना स्टार्ट करेगा सारे के सारे सेल्स में। तो जिस सेल में उस पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी के लिए, उस पर्टिकुलर डिवाइस की फ्रिक्वेंसी के लिए सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो क्या होगा, हाई होगा, उस पर्टिकुलर सेल में मास्टर यूनिट जान जाएगा कि उस पर्टिकुलर सेल में ये जो सब्सक्राइबर है वो एंटर कर चुका है। तो यहाँ पर जब वो चेक करेगा सारे सेल्स को, और भी सेल्स आपके होंगे यहाँ पर, तो उन सभी सेल्स को जैसे ही वो चेक करना स्टार्ट करेगा तो वो देखेगा कि जो सेकंड सेल है वहाँ पर उस पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी के लिए, उस पर्टिकुलर डिवाइस की फ्रिक्वेंसी के लिए signal to noise ratio high है। अब जब signal to noise ratio high है तो मास्टर यूनिट क्या करेगा, अब वो जान जाएगा कि हाँ ये जो सब्सक्राइबर है या फिर यूज़र है वो सेकंड सेल में एंटर कर गया है। तो अब मास्टर यूनिट क्या करेगा कि इस जो भी आपका यूज़र है, सब्सक्राइबर है, उसको बेस स्टेशन से क्या करेगा, लिंक करेगा, जिससे कि वो कम्युनिकेशन कर पाए। जब वो इस वाले सेल में था, सेल 1 में था, तो इस वाले बेस स्टेशन से कनेक्शन था उसका। तो जैसे ही वो कॉल करता था, ये जो बेस स्टेशन था उसके लिए भी यूज़र है उसके लिए फ्रिक्वेंसी जनरेट करता था और आराम से कम्युनिकेशन हो पाता था। तो अब जब वो दूसरे सेल में जाएगा तो सेम प्रोसेस यहाँ भी होनी चाहिए कि जो बेस स्टेशन है इस सेल के लिए, उस सेल के लिए जो भी बेस स्टेशन है उसके साथ उसका लिंकअप हो, तब जा कर के वो कम्युनिकेशन कर पाएगा। तो अब ये जो यूज़र है, इस यूज़र के लिए जो मास्टर यूनिट है, मास्टर यूनिट क्या करेगा, अब इस यूज़र को वहाँ का जो सेल, जो सेकंड सेल है, सेकंड सेल का जो बेस स्टेशन होगा उस बेस स्टेशन से इस यूज़र का क्या करेगा, लिंक करा देगा। अब जब ये यूज़र कम्युनिकेशन स्टार्ट करेगा तो अब यहाँ पर जैसे ही ये यूज़र यहाँ से यहाँ मूव करके आएगा तो जिसकी फ्रिक्वेंसी होगी वो भी चेंज हो जाएगी। तो मास्टर यूनिट क्या करेगा, सेकंड सेल के अकॉर्डिंग जो फ्रिक्वेंसी होगी, क्योंकि दो एडजेसेंट सेल की फ्रिक्वेंसीज क्या होती हैं, अलग अलग होती हैं, हम अलग अलग रखते हैं कि इंटरफेरेंस ना हो, तो फ्रिक्वेंसीज भी बदल जाएंगी इनकी। तो मास्टर यूनिट का यही काम है, मास्टर यूनिट ये देखेगा, वैसे ही उसकी फ्रिक्वेंसी को वो क्या करेगा, चेंज करेगा। जो पहले यहाँ पर थी, यहाँ पर कुछ और थी, अब यहाँ पर कुछ और हो जाएगी। तो मास्टर यूनिट ऑटोमेटिकली ये सारे काम कर देगा कि जैसे ही वो यहाँ से यहाँ मूव करके आया, फ्रिक्वेंसी में वेरिएशन हुआ, उस फ्रिक्वेंसी को वेरी कर देगा और बेस स्टेशन के साथ उसको लिंक कर देगा, जिससे कि वो कम्युनिकेशन कर पाए। अब ये थोड़ा सा जो प्रोसेस है frequency allocation का वो थोड़ा सा टफ होता है, लेकिन इतनी फास्ट होता है कि यूज़र को कभी भी पता नहीं चल पाता या फिर हमें कभी पता नहीं चलता है कि अगर हम यहाँ से वहाँ मूव कर रहे हैं तो हमें कभी भी मोबाइल कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ती है। बहुत ही फास्ट होता है, मतलब मिली सेकेंड्स में ये सारी की सारी प्रोसेस हो जाती है। तो हमें कभी पता नहीं चलता है कि इतना सारा प्रोसेस हो रहा है कि हमारी फ्रिक्वेंसी चेंज हो रही है, वो भी मास्टर यूनिट ने कर दिया और बेस स्टेशन से लिंकअप भी करा दिया। उसी टाइम पे अगर हम कॉल भी कर रहे हैं तो वो कॉल भी सेटअप करा देगा। ये बहुत ही माइक्रो सेकेंड और मिली सेकेंड में होता है, तो इतना फास्ट होता है कि यूज़र को कभी भी पता नहीं चलता है। तो ये था कि अगर आपका यूज़र एक सेल से दूसरे सेल में मूव करके जा रहा है तो कैसे मास्टर यूनिट रोल प्ले करेगा अपना फ्रिक्वेंसी को अलॉट करने में, और जो भी इंटरफेरेंस की प्रॉब्लम है वो ना आए।